गुड मॉनिंग फ्रेंट्स आज बात करेंगे डाइरिया की दस्त के इलाज को समझेंगे इस्पेसली मैं आज सिर्फ उस दस्त की बात करता हूँ जो अक्यूट डाइरिया है तब बॉलोल से उपर के ऐसे बेक्तिएु में ले क्या चालता है उस से लिए काफी सारे टेस्स कराने पढ़ते हैं ठेस्स के बैसिस पर इपता चलता है कि अलाग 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 इलाज होता है तो chronic diarrhea के बात किसी और video करेंगे और जो बच्चों में diarrhea होती है उसकी भी बात अभी नहीं करते हैं तो कि बच्चों के diarrhea जल्दी खतरनाक हो जाती है बच्चों में पानी के कमी जल्दी हो जाती है इसलिए काफी serious बात हो जाती है इसलिए उसका भी बात में बात करेंगे तो अभी acute diarrhea 12 साल से उपर के लोगों में करते हैं अब diarrhea होती क्या है? acute diarrhea ज्यादा तर cases में infection की वज़ास होती है चाहे bacteria हो चाहे virus हो चाहे parasite हो amoeba या entamoeba histolytica maximum cases में यह देखाई है तो नोरा वायरिस होती है और बरसात की सीजन में हो रही है तो दूसी तखाने में bacteria, salmonella, sigela, ecoli यह सारे होते है acute diarrhea में होता है कि आथ के अंदर बाहर का parasite जाता है तो आथ ज़्यादा पानी से क्रीट करती है ज़्यादा म्यूकस से क्रीट करती है और अपनी जो motility है जो गती है उसको बढ़ा देती है ताकि ज़्यादा बार इस टूल जाने से जो bacteria virus हो जल्दी इस टूल के रास्ते निकल जाए तो diarrhea, dust का लगना एक तरीके का protective phenomena है, एक तरीके का अच्छा तरीका है सरीर जल्दी से जल्दी इसको बाहर निकलना चाहती है लेकिन समयस्या सिर्फ इसमें एक ही बड़ी आती है कि ये ज़्यादाबार जाने से ज़्यादा volume में जाने से पानी की कमी हो जाती है जिसको उन लोग dehydration बोलते है medical term में, dehydration मतलब कि सरीर में पानी कमी होने से blood pressure कम हो जाना ठकान लगना, मुझ सूख जाना और इसमें electrolyte भी कम हो जाता है imbalance हो जाता है, sodium potassium का level भी disturb हो जाता है तो सिर्फ यही दो बाते देखना है कि पानी सरीर में बना रहे और electrolyte ठीक रहे बागी ये जो 10 दारिया है 2-3 दिन चलता है self limiting होता है 90% से जादा लोगों में और कुछ भी करने के जुरूत नहीं होती तो अब इसका क्या-क्या इलाज करना है क्या-क्या step होनी चाहिए उसके बारे में बात करते है तो पहला तो है कि आपको एक दिन तो rest लेना है कि आथ के अंदर inflammation होनी के वज़ा से सूजन उगरा रहती है वो अपना काम digestion कभी अच्छे से नहीं कर पाती और water भी लिग करती है तो खाना आसानी से पच जाए और खाने में पानी हो तो सबसे पहले सिर्फ पानी की बात करते है सबसे स्टापसन रहता ORS जो market में मिल जाता है काफी सस्ता रहता है तो उसको आप देख ले इसको कितने पानी में कितना डाल के मिलाना है ORS कितना पीना है ORS एक बार में डेड़ सो से लेके 200 मेल पीना है वतलब आधा गिलास पीना है एक लेटर पानी लो उसको गरम करो फिर ठंडा करो उसमें 6 चम्मच चीनी डालो आदा चम्मच नमक डालो और थोड़ा सा नेबू निचोड़ लो ORS में जो चीजें होती है सेम इसमें भी मिल लाएगी और इसको भी जितनी बार दस लगे उतनी बार आपको आदा गिलास ले लेना है तो इस तरीके से आपका जो डायरिया में डियर्डेशन की समयच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च तो ये तो हो गई dehydration करेट करने के बाद तो आपने रेस्ट किया एक दिन dehydration को करेट कर रहे हैं अब अगर खाने का मन कर रहा है आपको जो खाना है वो ऐसा चुनना है जो आसानी से पच्चा जिसमें जाता है तेल मसाला ना हो जिसमें दोथ की चीजे ना हो और जो नानवे जिसमें ना हो तो जो खाना रिकमन कर जाता है एक तो चावल रहता है चावल के साथ दही ले ले उसके अलाबा पपीता रहता है, वो खा सकते हैं, केला खा सकते हैं, और सेव है, एपल है, उसको उबालके खा सकते हैं, इसके अलाबा खिचडी है, दालगा पानी है, दलिया है, टोस्ट है, ऐसी चीजें खाएं, एक दो दिन तक आपको ये खाना है, एक दो दिन में रिकवर जाधा तेल मसाला होता है प्रोटीन होता है नान्वेज होता है दूध और दोससे बनी चाहिए ओंडेल सेटरान आती है तो मिटा क्लोप्रमाइड ये दवाईय आती हैं अगर बोमिटिंग का संसेशन आ रहा है तो आप इसको ले सकते हैं गैस की दवाई है उसको भी लिया जा सकता है फिर एक तीसरी दवाई है प्रोबायोटिक क्या होता है ये अच्छे वाले हि उसके लिए जुरुत होती है तो ये डायरिया में उनका जो proportion है imbalance हो जाता है तो ये healthy वाले bacteria लेने से जो डायरिया है वो जल्दी ठीक हो जाता है ऐसा research में देखा गया है तो probiotics लिया जा सकता है सुबह साम इसके सैसे आते हैं capsule साती है तो ये ले सकते है especially ऐसे लोग जरूर ले जो antibiotic खा रहे हैं उस cases में तो जरूर ही लेना चाहिए या डायरिया बैक्टीरिया की वज़े से हुआ है तो probiotic लेना काफी अच्छा रहता है तो आपने probiotic ले लिया इसके बाद बात करते हैं antibiotic की antibiotic इंडिया में काफी commonly लोग लेते हैं जरा साब उल्टी दस्थ हुआ नहीं की medical store से जाके antibiotic ले ले अब antibiotic का रोल तभी रहता है जब bacterial origin की डायरिया हो अगर virus के कारण हो रही है तो उसका कोई फायदा नहीं होगा अगर virus origin की डायरिया है इस तरह की antibiotic कामिनेशन में लोग खाते रहते हैं ये सब लेने की जरुत नहीं है maximum cases में किस case में लेने की जरुत है अगर डायरिया में आपको लगता है कि blood आ रहा है दिखने में लग रहा है कि blood आ रहा है दस्थ कम आ रही है पेट में मरोड जादा है और बुखार है तो बुखार का आना मरोड का लगना दस्थ का जो volume है वो कम है और दस्थ में blood आ रहा है पस्तिल आ रहा है तो ये bacterial infection होने की निशानी है या तो कोई ज़्यादा serious लग रहे है उस cases में ये antibiotic लेना चाहिए ओ फ्लाकसासीन ये सारे carbonation में रहते हैं अकेले अकेले भी लिया जा सकता है अभी दाक्टर को आप दिखा के लेना है खुद से नहीं खाने लगना तो ये antibiotic का रोल बहुत ही limited है मतलब bacterial origin का infection हो या तो पैरासाइट की वज़ाए से हो अमीवा की वज़ाए से हो तब ये दवाईयां काम आती है अगर आप antibiotic लेने लगोगे तो उसका नुकसान ही रहता है कि आथ के जो अच्छे bacteria है वो भी मर जाते है तो बिमारी जो आपकी जो डाइरिया दो दिन में ठीक होने वाली है उसको ठीक होने में 5-6 दिन लगेंगे एंटिबायोटिक लेने से हिलाज मेंगा हो जाएगा एंटिबायोटिक लेने से इस्टेंस डेपलाफ होने लगेगा ये दवाईयों का तो इसके काफी सारे नुकसान है इसलिए सोच समझ करेना चाहिए तो ये बात हो गई एंटिबायोटिक की और एक दवाई और जो काफी कामन है लेनी वो anti-motility medicine है low pyramid लो पिरामाइड भी क्या करती है जो पिली पिली दवाई होती है वो जो diarrhea की frequency है जो दस्त आपको लगती है उसको कम कर देती कैसे कम करती है आथ की motility को slow कर देती है तो यह सिर्फ उन लोगों को लेना चाहिए जिनको बहुत ज्यादा वाल्यूम में मतलब इस्टूल बहुत ज्यादा माउंट में भी है और ज्यादा बार जाना पड़ रहा है उस cases में ना लें तो ही बहतर है क्योंकि इससे समयस्य क्या होगी कि जो आथ अपना bacteria virus को बाहर निकालना चाह रही है उसकी motility slow होने से बीमारी के ज़्यादा लंबे खिचने की समयस्या होती है जो बीमारी 3-4 दिन या 2-3 दिन में ठीक होने वाली है वह थोड़ा ज़्यादा दिन में ठीक होगी और इस्पेसली अगर bacterial infection की वज़ा से हो रहा है उस cases में नहीं लेना है अगर इस टूल में blood आ रहा है तब यह दवाई नहीं लेनी है और बीमारी बिगड जाएगी कहने का मतलब है कि बैक्टेरियल ओर्जिन के कारण यह डारिया है जिसको हम लोग डिसेंट्री बोलते है आर बीसी आ रहा है तब यह लोपिरामाइट जो ठटी रोखनी की दवाई है वो नहीं लेना है इस बात का ध्यान रखें बलकि इसके जगा पर एक दवाई आती एंटी सिक्रेटरी मेट्सिन जिसको रिसिका डोट्रिल बोलते हैं 100 मिली ग्राम की आती यह लिया जा सकता यह क्या करती है आत में जो ज़्यादा पानी का सिक्रेशन है उसको रोख देती है तो इस एंटी मोट्रिल लोपिरामाइट की जगा पे रिसिका डोट्रिल लेना फिर भी उससे थोड़ा सेफ है बहाराल अगर कम दस्त है हलकी दस्त है तो दोनों को ना ले तो बेतर है तो रिसिका डोट्र ये भी एक आप्शन है जो डाइरिया की मरीजों में दिया जाता है इसके अलावागाद पेट में ज़्यादा मरोड है तो मरोड के लिए भी दवाई आती है हायोसीन ब्यूटाइल ब्रोमाइड है बसको पान नाम काफी पापलर है ब्रेंड ने उसको लिया जा सकता है या ये लिए जा सकता है पेट में अगर बहुत तेज मरोड है और गैस की दवा और उल्टी की दवा ये मैंने बता दी थी तो इतनी सारी दवाईया है जो डाइरिया के पेशेंट्स में दी जाती है ज्यादा तर केसिस में डिहाड्रेशन मेंटेन करना मतलब पानी पीने से रि इंटी बायोटिक, प्रो बायोटिक, ये एंटी मोटल्टी मेटसीन है, गैस की दवाई है, उल्टी की दवाई है, डिहाड्रेशन के लिए ORS पीना ये सब करना पड़ेगा, तो डाइरिया के इलाज में क्या क्या करते हैं हम लोग, कैसे करते हैं ये बाते आप समझ गए हो इंटी आप समझ गे, ये अकीट डाइरिया के मैं बात कर रहा हूँ, जो थंड के मौसम में बरसाद के मौसम में होती है, या तो आप की जगा बदलने से, आप दूसरे शहर में जाते हो, तब गंदे खान, पान से, दूसरी खाने से, दूसरी बाणी पीने के वज़ए से हो उसी में ही वो सुस्त पड़ जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, टिहर्डेट हो जाते हैं इसलिए उसमें, मैक्सिम्म केसेस में आपको डाक्टर को दिखा ही लेना चाहिए क्योंकि आजकल तो डाक्टर हजएगा, आसपास में उपलग्द है तो बच्चों में घर पे रखने का, अपने सिलाज करने का या अबजर्वेशन करने का ज्यादा मतलब नहीं निकलता है बाहर आल यह अक्यूट डाइरिया का यह जो नार्मल दस्त होती है, उसका इलाज है अब आप समझ गया होंगे, ऐसी मैं उम्मिद करता हूँ